तो हेलो दोस्तों स्वागत है आप लोगों आज के वीडियो में दोस्तों आज के वीडियो का अंदर मैं आप लोगों को यहां पर बताऊंगा आपका जो रिनेम कार है आप उसे किस तरीके से कलेट कर सकते हो और आपना जो है नाम को चेंज कर सकते हो जो अपना केरेक्टर का इस वीडियो के अंदर दिखा दूगा ठीक है तो दोस्तों आप अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लोगों सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बैल आइकन पर क्लिक करके नोडिक्वेशन को आल पर सेट कर दो ताकि मैं इसी तरीकी का अपडेटेड वीडियो नाया वीडियो जब भी लाता रहा हूं उस सारा नोडिकेशन आप लोगों तक इंस्टंट आता रहा है ठीक है तो चलिए वह बाला ट्रीक जो है आप लोगों बताता हूं कि इस तरीके स आपको जो है यहाँ पर मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर फिलाल मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाता हूं यहाँ पर आप नोडिस करना सिर्फ यहाँ पर इभेंट दिखा रहा है ठीक है इभेंट यहाँ पर दिखा रहा है तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको क्या करन तो simply मैं क्या करता हूं यहां से ID को यहां से log out कर लेता हूं log out करने मेरा जो अपना original ID है ठीक है तो मैं उसे यहां से एक बार login कर लेता हूं ठीक है तो मैंने उसके अंदर rename card को purchase किया है मैं आप लोगों को वही बाला यहां पर दिखाता हूं scene क्या है तो किस तरीके से जो है अपना rename card वहां पर अपने को मिलता है यानि rename ID जिससे हम अपना नाम character का वहां से change कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर actually है जिसका नाम है return ठीक है return बाला option अपने को देखने को मिलता है तो यह return बाला option हमें कब देखने को मिलता है अगर आप 21 तक यहां पर लोग नहीं करते हो तो आपको यहां पर देखने को मिलेगा तो इस अप्षिन से अपने को क्या होगा अगर आप यहां पर देख पाओगे तो हमें जो ह्या डए अगर आउड्य कार्ड मिल जाएगा उसके साथ हमें और भी काफी सारे आइटीम यहां पर देखने को मिलेगे लेकिन हमें सिर्फ rename card चाहिए तो यहाँ पर देख लीजे clearly दिया गया है daily return के अंदर हमें एक rename card मिलता है जो 30 days के लिए valid होता है जब आप इसे collect करोगे उसके बाद जो है आपको 30 days के अंदर अपना नाम change करना है वरना यह id का दो expire हो जाएगा और दोस्तों आपको जो है अपने id को 21 days तक login नहीं कर रहा है तब जो है आप लोगों को यहाँ पर यह वाला rename card मिलेगा ठीक है तो यही छोड़ा सा तरीका है जिससे कि आप लोग यहाँ पर rename card ले सकते हो और अपना जो नाम है आप वहां से इसे change कर सकते हो बड़े ही आसानी से ठीक है तो मैंने इस rename card को purchase करने के लिए ठीक है मैंने इस id को जो है 21 days से login नहीं किया था तो तभी जो जाके मुझे यहाँ पर यह चीज़ दिखा रहा है ठीक है तो आपको सारा कुछ clear हो गया होगा किस तरीके से rename card लेना है तो अगर आपको सारा कुछ details में समझ आ गया है तो आप इस तरीके से follow कर देना आपका भी हो जाएगा ठीक है अगर नहीं होता कुछ issue होता है तो आप मुझे comment कर देना मैं आपके comment का 100% replay दूँगा ठीक है जो भी issue होगा मैं उसे fix कर दूँआ या फिर आप मुझे अपने instagram चैनल पर आगे follow कर सकते हो जो की instagram का page अपना है wildtake official ठीक है अप उस पर follow करके आपका जो भी queries है आप नहीं है rename card के इस तरीके से लेते हैं ताकि वो भी जो है अपना नाम हो गए रहा है चेंज कर पाए ठीक है तोस्तों आज का वीडियो यहीं तक के लिए मिलते हैं इस तरह की next वीडियो तब तक के लिए stay tuned our channel